नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर सचिन देव और आप सभी का स्वागत है, खैर मकदम करता हूं अपने इस YouTube channel पर। दोस्तों आज की वीडियो में मैं एक बीमारी का नाम बता रहा हूं जिसमें आपने देखा होगा कि आपके चेहरे पर, आपके कंधे पर, आपके कमर पर, आपकी पूरी बॉडी पर कहीं भी छोटे छोटे सफ़ेद निशान हो जाते हैं। लेकिन ये सफ़ेद दाग नहीं होते हैं। जैसे हम समझ लेते हैं कि सफ़ेद दाग हुए, क्लिनिक पर आएंगे बड़े डरे सहमे से कि जी हमें तो सफ़ेद दाग हो गए। डरना लाजमी है आपका, अच्छी बात है आप डर रहे हैं, क्योंकि अगर आपने नहीं शुरू में ही इसका इलाज किया तो वो सफ़ेद दाग पूरे शरीर पर फैल जाएंगे। लेकिन ये सफ़ेद दाग नहीं होते हैं। अच्छा, जगह के अनुसार नामकरण भी बड़ी जल्दी हो जाता है बीमारी का, तो बड़ी जल्दी आके कहेंगे सर सीप हो गया, हमें सीप की बीमारी हो गई है। छोटे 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 जो सफ़ेद निशान है वो सीप की बीमारी हो गई है, ठीक है। लेकिन मेडिकल में इसका नाम क्या है, मेडिकल लैंग्वेज में इसे क्या कहेंगे, इस बीमारी को क्या कहते हैं? ये सफ़ेद निशान नहीं होते हैं, इसे बोलते हैं tinea versicolor. इस बीमारी का नाम है tinea versicolor, जिसमें छोटे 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 सफ़ेद निशान हो जाते हैं। हाँ, ये दायरा बढ़ा सकते हैं, आपकी बॉडी पर हो सकते हैं, पर पूरी तरह से आपकी स्किन सफ़ेद नहीं होगी। ऐसा नहीं है कि पूरी बॉडी आपकी सफ़ेद हो गई, नहीं होगी, बट ऐसा है कि छोटे छोटे निशान आपकी पूरी बॉडी पर फैल सकते हैं, तो इन्हें रोकना भी जरूरी है। कारण है ये भी एक फंगल इन्फेक्शन के ही रूप में गिना जाता है। फंगल यानी कवक, ठीक है, कवक से उत्पन्न होने वाली बीमारियों को हम बोलते हैं फंगल इन्फेक्शन। तो ये क्या है, अब इसे आपने समझ लिया है। अब इसकी, चलिए ठीक है, ये तो चीज़ हमने समझ ली है कि ये फंगल इन्फेक्शन है, तो क्या ये ठीक हो सकती हैं, क्या ये निशान ठीक हो सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल ठीक हो सकते हैं। अब जो मैं आपको दवाई बताने जा रहा हूं मेरे भाई, आप उसे ध्यान से सुनिएगा। केवल 3 तरह की ही गोलियां हैं, आपको यही लेनी है। अगर आप इन्हें लेंगे तो आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। लेकिन दवाई लेने से पहले पहली चीज़ ध्यान रखें, जो ये मैं दवाई बता रहा हूँ 16 साल के ऊपर के लिए बता रहा हूँ। मैं हर बार कहता हूँ जो छोटे लोग हैं, छोटे बच्चे हैं, उनके लिए आप मेरे मैसेंजर पर आइएगा, वहाँ पर आप मुझसे पूछिएगा कि कितनी मात्रा घटानी है इस दवाई में से। तो चलिए फिर हम बात करते हैं दवाई क्या क्या है। तो सबसे पहले दवाई से पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अनुरोध करना चाहूँगा, सब्सक्राइब करने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, पहले पूरी बात सुन लीजिएगा। मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो दवाई चलेगी मेरे भाई, इसका कोर्स होगा 2 महीने का। जो सफ़ेद निशान है 2 महीने का कोर्स होगा। पहले कोशिश मत करना जल्दी ठीक होने की कि जी मैं 7 दिन की दवाई में ठीक हो जाऊंगा, मैं 10 दिन की। हाँ, असर आपको दिखना शुरू हो जाएगा पहले हफ्ते से ही, असर शुरू हो जाएगा पहले हफ्ते से ही, लेकिन पूरा जो ठीक होने का प्रोसीजर है वो लगेगा आपको 2 महीना। तो 2 महीने तक आप कान में रुई डालकर बैठ जाइए, अपना जो नित्य कर्म है आपका वो कीजिएगा, लेकिन ये मत सोचिएगा कि आप जल्दी से ठीक हो जाएंगे। 2 महीने में आपकी गारंटी लेता हूं कि आप ठीक हो जाएंगे। तो चलिए चलते हैं और बात कर लेते हैं दवाई के बारे में। जो पहली दवाई है वो आपको लेनी है मेरे भाई कीटोसिप टैबलेट 200 mg में। कीटोसिप 200 mg में लेनी है, एक गोली सुबह में, एक गोली शाम में। दूसरी दवाई आपको जो लेनी है मेरे भाई, वो लेनी है लीकोप 5 mg, एक गोली सुबह में, एक गोली शाम में। और तीसरा जो आपको कैप्सूल लेना है, ये कैप्सूल है, इसका नाम है ओमजिट डी 20 mg में। ये तीन आपको लेनी है, 2 गोली एक कैप्सूल, सुबह शाम सुबह शाम, दोपहर में कोई गोली नहीं लेनी है। खाना खाने के आधा घंटे बाद आप ले सकते हैं। 2 महीने तक आप कंटिन्यू रखें, चाहे निशान खत्म हो जाए पूरी तरह से, लेकिन आपको कंटिन्यू रखनी है। क्यों? क्योंकि मेरे भाई आपको पूरा इन्फेक्शन खत्म करना है। एक लगाने के लिए क्रीम बता रहा हूँ, स्क्रीन पर दिखा देता हूँ मैं आपको। अगर इस तरह की आपको मिल जाती है, इस नाम से मिल जाती है तो बेस्ट है, नहीं तो आप जो इसके अंदर साल्ट है वो आप इस साल्ट को बता करके दुकान से ले सकते हैं, क्योंकि जरूरी नहीं है जो मैं नाम बताता हूं आपके एरिया में वो दवाई मिल जाए। तो आप इसका साल्ट नोट कर लें और इस साल्ट को बता करके स्टोर से दवाई ले आएँ। रात के टाइम को आपको ये क्रीम लगानी है, उन निशानों पर हल्की सी क्रीम लेनी है और इन निशानों पर हल्की सी मसाज कर देनी है। रात को लगानी है, दिन में आपको नहीं लगानी है, क्योंकि भाई रात में आप लगा करके सो जाएंगे, कोई एक्टिविटी नहीं होती है। दिन में क्या होता है, आपको पसीना आ गया, धूल मिट्टी लग गई, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो इसलिए आपको रात में इस्तेमाल करनी है। ये भी पूरे 2 महीने तक ही आपको इस्तेमाल करनी है। निशान मिट जाएंगे, गारंटी लेता हूं मेरे भाई। लेकिन अगर फिर भी आपको कोई क्वेश्चन पूछना है तो आप कमेंट कर सकते हैं। अगली वीडियो में जल्दी मुलाकात होगी, तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, तंदुरुस्त रहें। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार, धन्यवाद।